नमस्कार देशवासियों, आज देश में संकट की स्थिति है। इस संकट की स्थिति में अपनी मनस्थिति अच्छी रखना, ये सौ का संवाद है। ये अपने जीवन में समझने के लिए परमात्मा ने समय दिया है। ये जो समस्या है, प्रकृति प्रदत्त कहे, परमात्मा प्रदत्त कहे या पुरुष प्रदत्त कहे, बस इसमें अपन सावधान ही रहना है। जो जीवात्मा, जो जीव अपने हर एक क्षण सावधान रहता है, इसलिए भगवान ने गीता में लिखा है, अनपेक्ष सुचिर दक्ष। हमेशा दक्षता से किया हुआ हर एक कर्म वो परमार्थ है। खाली माला जपना, मंदिर में जाना या उपवास करना, ये माला या भजन पूजन नहीं होता है। धर्म आपने कितना किया उसका महत्वपूर्ण नहीं है, आपने धारण कितना किया ये महत्वपूर्ण है। परमात्मा गुणों पे रिश्ते हैं, चाहे वो शबरी के बेर हो या सुदामा के चावल हो, चावल में या बेर में नहीं, उनके प्रेम में था। इसी तरह से अपने जीवन में प्रेम के साथ परमार्थ करते हुए इस समस्या को समाधान की ओर हम ले जाए। आप में देश बसता है, देश में आप बसते हैं, देश आपसे है और आप देश से है। एक गांव से लेके पूरे देश, हर एक व्यक्ति देशवासी है और इसको स्वीकार भी करना चाहिए। व्यक्ति कितना भी बुद्धिशाली हो, लेकिन प्रकृति किसी को नहीं छोड़ती है। आज पूरे विश्व ने इसको महामारी के रूप में स्वीकार किया है। आप लोग अपने मन के साथ में स्वीकार करते हुए आप अपना खुद का ध्यान न रखें, लेकिन अपने घर के, परिवार के, अड़ोस पड़ोस के, देश का ध्यान रखते हुए आप सावधान रखें। ये भी एक परमार्थ है। दूसरों के साथ परहिताय, जिसको कहा परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। जहाँ आपके द्वारा दूसरों को दिए हुए कष्ट यही अधर्म है, और आपके द्वारा दूसरों से दिया हुआ सेवा यही धर्म है। आप तन से, मन से, धन से दूसरों के प्रति प्रेम के साथ भी अगर आप उनके सामने आ जाए तो ये एक धर्म कहा गया है। तो आप अपने अड़ोस पड़ोस देशवासियों के लिए बाहर न निकले, लेकिन अपने अड़ोस पड़ोस परिवार इनके साथ में ही अच्छे के साथ रहते हुए अपने जीवन में परमार्थ ही समझना, भले ही माला मत करना, लेकिन अपने सो के साथ सावधान रहते हुए सेवा का भाव परिवार से लेके मोहल्ले तक ही सीमित रखना। ज़्यादा एकत्रित न हो, ज़्यादा सभी के साथ में मिलजुलना न हो, ये अगर करते रहेंगे तो देश में आई हुई समस्या अपने आप समाप्त हो जाएगी। आज नवरात्रि का पर्व चल रहा है, इस राम जन्म है, इस महानवरात्रि के पर्व में साधनात्मक दृष्टि से सो को साधने के लिए साध्य तक ले जाने का कार्य ये साधना करेगी और निश्चित रूप से साधना के द्वारा आपके अंतरंग को स्वसंवाद के साथ समझने का मौका परमात्मा प्रदान करेगा। और मुझे लगता है कि दुनिया को समझने के बजाय अगर इस जगत में खुद को ही समझ ले तो इससे बड़ा कोई धर्म नहीं हो सकता, इससे बड़ा कोई उपकार नहीं हो सकता है। जो व्यक्ति सो को समझकर सेवा करता है, यही धर्म है और यही पूजा है, यही पाठ है। इस नवरात्रि में जितने दिन तक भी सरकार ने आदेश दिया है, माननीय नरेंद्र मोदी जी ने आदेश दिया है, उसको स्वीकार करना परिस्थितियाँ है, लेकिन परिस्थितियों में अपनी मनस्थितियों को बहुत अच्छा रखना, मनस्थितियाँ बिगाड़ने न दे, मनस्थितियों को ठीक रखना, यही अपना कार्य और अपने जीवन में मनस्थिति जिनकी संयमित है, यही साधना है। आज नवरात्रि के पर्व में साधना करे, जप करे, तप करे, प्रेम से रहे, परिवार के साथ रहे, ये बड़ा ही साधना मानी गई है। और ध्यान, धारणा, उपासना, जप, तप, प्राणायाम, प्रत्याहार, नियम, संयम, ये अगर आप करते रहेंगे तो निश्चित रूप से आपकी स्वशक्ति है, ये साधते हुए आप अपने अंतरंग मानस को शक्तिमान बनाएं। तन से मन बनता है और मन से ही तन चलता है। आपका तन अच्छा रहेगा तो मन अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा तो तन अच्छा रहेगा। ये एक मेक के ऊपर आश्रित है। ये दोनों ही तन और मन को दोनों ही आ, साधने का समय आया हुआ है। मन को अगर अच्छा रखना है तो मंत्र का जाप करे और तन को अगर अच्छा रखना है तो यौगिक क्रिया करे, जिसको हम योगा कहते हैं। स्वामी रामदेव जी महाराज ने बड़े अच्छे विस्तार के साथ में योग के ऊपर रोजाना हमेशा कई वर्षों से लोगों को जागृत किया। उसको स्वीकार करते हुए आप अपने जीवन में अपना तन और मन दोनों को स्वस्थ रखना और नवरात्रि की, राम जन्म की आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ, जहाँ सत्संग, शुभ और संस्कार के माध्यम से आप लोगों तक पहुँचने का मौका मिला। इनके दर्शक इसको स्वीकार करना, अपने मन को बिगड़ने न देना, योग, ध्यान, धारणा, उपासना, जप करना, मन को अच्छा रखना। भगवान भी मन के द्वारा ही कहा है, मैया वैश्य मनोएमाम नित्य युक्ता उपासते। परमात्मा ने तन को ज़्यादा जोर नहीं दिया है, अगर उन तक पहुंचना है तो मन को कहा है, और मन को अगर ठीक रखना है तो तन को भी ठीक रखना है। जहाँ योगा तन को अच्छा रखेगा और जहाँ साधना मन को अच्छा रखेगा। दोनों ही ठीक रहेंगे तो हमारा देश ठीक रहेगा। मैं चाहता हूँ कि सवा अरब जनता किसी के भी पास में ये कोरोना न आए, इसको निश्चित रूप से हराना है। जिसको भस्मासुर रूपी राक्षस हमारे पूरे विश्व के ऊपर आया है, इसको हराना है। इसको एक शत्रु के रूप में देखकर जिस तरह से आप अपने शत्रु को जिस भाव से देखते हो, उसी भाव से इस कोरोना को देखकर किस तरह से हराना है, इसके एक चक्रव्यूह बनाकर आप शांत रहे, मनस्थिति को ठीक रखें, परिस्थितियों को स्वीकार करते हुए मैं देशवासियों को राम जन्म और नवरात्रि की बधाई देते हुए आपकी परमात्मा से प्रार्थना करता हूँ कि आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे, साधना करें, समर्पित रहे, प्रेम से रहे, अपने जीवन में सो को साध्य और साध्य तक पहुँचने के लिए निरंतर अपना समर्पण रखें। इतना ही कहते हुए मैं मेरे वाणी को विराम देता हूँ। जय सिया।